हेलो गाइस, आज के वीडियो में बात करूंगा H D F C credit card का इस्तेमाल करके net banking एक्टिवेट कैसे करें। यदि आपके पास केवल क्रेडिट कार्ड है तो मात्र दो मिनट में इंटरनेट बैंकिंग को रजिस्टर कर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग रजिस्टर करने के लिए आपके पास HDFC bank का क्रेडिट कार्ड होना ही चाहिए। इसके बाद आसानी से ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर रजिस्टर कर सकते हैं और यूजर आईडी और पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं, जिसके बाद आप आसानी से सभी फीचर्स का लाभ उठा पाएंगे। हेलो गाइज, मेरा नाम अभिषेक कुमार, आप देख रहे हैं website Hindi चैनल। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर और बताते हैं पूरा प्रोसेस। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले किसी भी ब्राउजर में गूगल ओपन कर लेंगे। यदि आप मोबाइल पर कर रहे हैं तो डेस्कटॉप वर्जन में कन्वर्ट कर लीजिए और यहाँ पर टाइप कीजिए H D F C credit card net banking. यहाँ पर देखिए मैं H D F C credit card net banking दर्ज कर दिया हूँ। यहाँ पर पहले वाले लिंक पर क्लिक करना है क्रेडिट कार्ड net banking के ऑप्शन पर। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। होम पेज पर आने के बाद में यहाँ पर देखिए लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर माउस का कर्सर लाएंगे तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है क्रेडिट कार्ड पोर्टल। यदि आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आप net banking के द्वारा लॉगिन कर सकते हैं। मैं क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करके net banking में लॉगिन करने वाला हूँ, तो यहाँ पर देखिए इस ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है continue to credit card portal, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगले स्क्रीन पर लॉगिन पेज खुल जाता है। यहाँ पर यूजर आईडी पासवर्ड दर्ज करके लॉगिन बटन पर क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो मैं नहीं करूँगा। यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि HDFC bank सेविंग अकाउंट के द्वारा लॉगिन करने के लिए लॉगिन here पर क्लिक करना है। यदि आप फर्स्ट टाइम रजिस्टर करना चाहते हैं तो रजिस्टर नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आपके सामने इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यूजर आईडी, यहाँ पर देखिए यूजर आईडी बनाने के लिए जैसे कि मैं दर्ज करता हूँ, यहाँ पर देखिए अभिषेक स्पेस जे दर्ज करने के बाद में यहाँ पर देखिए बाहरी में क्लिक किया तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि इनमें से कोई भी ऑप्शन दर्ज नहीं करना है, नहीं स्पेस दर्ज करना है। यहाँ पर क्लिक करके मैं जे हटा देता हूँ और यहाँ पर कोई भी वर्ड टाइप और कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है name as on card, card पर जो नाम है आपका वह नाम दर्ज करेंगे, यानी कि कार्ड होल्डर का नाम यहाँ पर दर्ज करेंगे। यहाँ पर देखिए कार्ड नंबर दर्ज करेंगे, जो भी कार्ड नंबर होगा यहाँ पर दर्ज करेंगे। कार्ड एक्सपायरी डेट यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, जो भी होगा आप यहाँ से ईयर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का पिन दर्ज करेंगे, जो चार अंक का पिन आप बनाए होंगे उसको आप दर्ज करेंगे। सभी को फिल करने के बाद में कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए वेरिफिकेशन के लिए पेज ओपन हो जाता है। Please enter the six digit OTP number send to इतने मोबाइल नंबर पर जो लास्ट डिजिट में मोबाइल नंबर दिख रहा है इस पर ओटीपी प्राप्त होता है, उस ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज कीजिए।
ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज करने के बाद कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए पासवर्ड सेट करने के लिए कहा जा रहा है, यानी कि सेट पिन। पिन यहाँ पर सेट करना है, वही पिन यहाँ पर भी कंफर्म करना है। यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि मिनिमम जो पिन है आठ कैरेक्टर का आपको सेट करना है, मैक्सिमम पंद्रह कैरेक्टर का ही होना चाहिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए दोनों बॉक्स में पिन को कंफर्म कर दिया हूँ। यहाँ पर कहा जा रहा है कि 180 दिन में आपको फिर से पिन चेंज करने के लिए कहा जा सकता है। रीजन यह है कि सिक्योरिटी के लिए, सिक्योरिटी मजबूत रहेगा, आप पिन चेंज करते रहेंगे तो। यहाँ पर आगे बढ़ने के लिए कंटिन्यू बटन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ से निर्भर कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल लिख दिया है। You have successfully registered for credit card net banking. Login button पर क्लिक करके लॉगिन आसानी से मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर देखिए यूजर नेम और यहाँ पर पिन यानी कि पासवर्ड दर्ज करके लॉगिन बटन पर क्लिक करें। यहाँ पर देखिए मैं लॉगिन करने के लिए यूजर आईडी और पासवर्ड दर्ज किया था, लॉगिन पर क्लिक किया। इसके बाद में इस तरह का इंटरफेस दिखाई दे रहा है, सिक्योर गाइडलाइन दिखाई दे रहा है। आप इसको रीड आउट कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करें और पढ़ लीजिए। इसके बाद I एक्सेप्ट के बटन पर यहाँ पर टिक कीजिए और यहाँ पर देखिए हाईलाइट हो गया है। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का देखिए welcome to the new HDFC bank credit card portal open हो जाता है। यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। यहाँ से मैं स्किप कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए मैं आसानी से लॉगिन हो गया हूँ। यहाँ पर देखिए हमारा कार्ड नंबर, अवेलेबल लिमिट जो भी है दिखाई दे रहा है। यहाँ से सब कुछ आप मैनेज कर सकते हैं। यदि आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो ओपन एन अकाउंट के बटन पर क्लिक करके, ओपन सेविंग अकाउंट के बटन पर क्लिक करके आप आसानी से सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड दिया हुआ है, यहाँ से आप पैसे भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है क्विक लिंक भी है। यहाँ पर देखिए लोन अप्लाई करने का एक बटन दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए मैं यूजर नेम पर क्लिक करता हूँ। यूजर नेम पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन खुल जाता है। यहाँ से आप फोटो अपलोड कर सकते हैं। इस तरह से आसानी से आप HDFC credit card का इस्तेमाल करके आसानी से नेट बैंकिंग में रजिस्टर कर सकते हैं। इस वीडियो से कोई भी सवाल या सुझाव हो तो comment बॉक्स में बताएं। मिलते हैं न्यू वीडियो में। धन्यवाद।